सीधी में आज एक बेहद हृदय विदारक घटना भई ही। यह दर्दनाक घटना शायद सीधी के इतिहास में सबसे बड़ी घटना हुई और यह जगह है जहां अपना पंचन का बता दी कुछ दो लोग मेहनत कस लोग आपस में लड़े और हालात यहाँ तक पहुंच गए कि अब जिंदगी और मौत के लड़का जंग जूझ रहा है। अपना बच्चे बता दी कि यह जगह में बाप और लड़का दोनों जो है जूता पालिश के काम कर रहे हैं, जूता बनवे के काम कर रहे हैं। आए दिन विवाद हो रहा, किंतु वह विवाद का को शांत करे का सुलझावे का नहीं सोचिस, जौने के चलते यह पूरा घटनाक्रम अब आज एक कहा जाए कि हत्या तक पहुंच चुका है, ओकर जीवन ले तक पहुंच चुका है। और सोचिए इतनी बड़ी घटना है जो यह घटना के संबंधित हम पूरा एठे जो लोग मौजूद रहे उन्हों से जाने के प्रयास करब। तो शुरुआत करी थे विंध्य क्षेत्र के ये पहिल bagheli news चैनल में हम कनिष्क तिवारी अपना कल चली थे उस जगह में। यह देखी यह चप्पल और यह जूता सब पड़े लागे। कैमरामैन से कहा हुआ हर चीज देखा में जो वास्तव में ये पूरे घटनाक्रम से जुड़ी है। और लोग हैं एठे जहां ये पूरी घटनाक्रम है ही अपना काम दिखावे चाहिए थे कि यह पूरा जो वाकया भा है या वह बस स्टैंड है, पुरान बस स्टैंड में यह जगह में वह घटना का अंजाम दीनगा है। हालांकि एठे नगर पालिका कर्मचारी हुए हमारे साथी का घटनाक्रम भाई या बाप लड़का कब से दुकान लगाए रहे थे?
ये दुकान तो बहुत पहले से लगावर रहे हैं बहने, हम तो ये पता नहीं देखी लाए बहन पाही
नहीं, तो अपना ये बताइए दुकान का अपना बच्चे बैठकी अपना तो एठे आवत जात रही थे बैठकी वगैरह के बारे।
दुकान तो बहुत बहुत दिन से लगावता है।
हाँ, तो इको आई रिश्ता में एक दूसरे के।
जी। बाप बेटवा है।
हाँ, अबे पुलिस आई रही है थे का करीस पुलिस?
वह सर सामान लाई गई उनका।
हाँ चलिए, यह सबसे बड़ी बात यह है कि यह पुलिस चौकी है एठे सामने देखिए, यह बस स्टैंड चौकी एठे बनाई गई रही, का यह चौकी संचालित थी अबे?
जी हमा कर्मचारी हमा।
चलिए, यह पूरी घटना एठे पुलिस चौकी के सामने भई। हालांकि अभी तक ओका आइडेंटिफाई ओमा घेरा नहीं मारा गया हुआ खून में।
तो
हमारे साथ एठे दुकान के संचालक है, का नाम है अपना के?
मांडवी चौरसिया।
मांडवी भैया, ये बताइए एठे का घटनाक्रम भा, अपना रहन कि नहीं रहन?
हम नहीं रहे जब पेशाब करे चले गए थे, हम बाथरूम चले गए तो वह लड़ाई हो चुकी थी।
हाँ, नहीं तो का कैसा के के बीच लड़ाई हो रही?
या बाप बेटन के बीच के रोज लड़ाई है, हम दिन रोज।
हाँ, नहीं तो ये कौने वजह से लड़ रहे, वजह का?
हाँ, ये दोनों पिया थे, तीन साल चारू भाई, और रोज लड़ाई करी तो अपन लोगों को बोल मतलब नहीं है।
हाँ हाँ हाँ, नहीं तब पी के कौनो वजह हुई तब ना लड़ा तो ही बेवजह लड़ा थे।
ज़्यादा अभी इनकी जानकारी नहीं है।
हाँ,
हाँ।
इसकी जानकारी मुझे नहीं है क्यों लड़ते हैं।
हाँ, नहीं तो यह घटना कै बजे के है? लगभग
यह बहुत मान लीजिए आधा घंटा भाव हुई,
आधा घंटा बेवा है, मतलब समय का रहा हुई लगभग
अब 5:30 बजा लगा है, मान लीजिए 5 बजे करीब आसपास।
या लगभग 5:30 के लगभग जो है ये पूरा घटनाक्रम बतावा जा रहा है। और ये जो है अब हालात यह कि सोची, हालांकि ये पुलिस जो है पहुंच चुकी है, सैंपल लेके कार्य जो है जारी है। सबसे बड़ी बात यह है कि यही थे पुलिस चौकी है और पुलिस चौकी के सामने यह वाकया भा है। सवाल बेहद बड़ा है और दुखद हालात है। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार जगन्नाथ द्विवेदी जी हैं। का कहा भी ये पूरे मामला में कि ये में जो में घटना घटी है आज भीड़ भाड़ वाले जगह में जहां अमूमन जो है चहल पहल बनी रहा थी, ओके बाद ये में घटना होती तो का माना जाए?
सबसे बड़ी बात यह है कि बस स्टैंड सार्वजनिक जगह है, यहाँ पुलिस चौकी भी खुली हुई है और पुलिस को यद्यप हरदम ड्यूटी करना चाहिए। पहले पुलिस सहायता केंद्र खुला था, इसके बाद पुलिस चौकी नवनीत भसीन जी के माध्यम से खोला गया था, फिर बंद किया गया, फिर खोला गया है। अब पुलिस चौकी के ठीक सामने बेवर खून बहा हुआ है, उसकी हत्या नहीं कह सकते हैं, लेकिन हत्या के बराबर घटना हुई है। उसमें कहीं न कहीं पुलिस होती मौके पर तो यह वारदात न होती। यहाँ से ये मोची की दुकान खोला है, यहाँ से वहाँ तक वो भागते हुए गए अपना जान बचाकर, इसके बाद ये घटना हुई है। पुलिस होती तो यह घटना उसके साथ ना हो सकती।
निश्चित तौर पर बेहद दुखद हालात है और दुखद हालात पर सवाल तो खड़े होते। हमारे साथ जो है एठे जहां थी ये पूरी घटना भई, घटना के बगल में एक चाय के दुकान ही, चाय के दुकान में भैया मौजूद हैं। भैया का घटना भई ही एठे, कै बजे घटना भई, कुछ थोका बता दी।
ऐसे सुनी सुनी अपना बताई, ई बाप बेटा की लड़ाई है, एक ठे बाप एक ठे बेटा लड़ रहे हैं, एक बेटा छोड़ावर रहा, आ इनकर ही आए दिन के काम आए, समझ गए तो इनके को वो का सामान नहीं, इनके वो मर्डर ही हुई चाहिए।
जी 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 जी
वो आए दिन लड़ा था, इतने में तीनों एक दो ठे लपटे रहे, एक ठे छोड़ावर रहा।
जी जी।
यहीं कहती चले गए, हम चाय पहुंचावे चले गए, लौट के आए तो इतने में पुलिस आ गए, ऑटो में ओकर लेटाई से ओका पकड़ के लाई गए।
नहीं तो भैया ये बताइए, जैसा अबे अपना से अपना कहन ये आए दिन हो रहा है यह घटनाक्रम।
एक रिकॉर्ड पुलिस थाना में हुई भाई, इनका आए दिन पुलिस थाना में कम से कम इनके बाप बेटन के 50 रिपोर्ट हुई एक दूसरे के खिलाफ।
हाँ, और ये बताइए कि मतलब जैसा बाप बेटा अपना बताएं कि इनका रिपोर्ट है, तो आखिरकार पुलिस मतलब यह सब देखत नहीं है।
हाँ,
इतनी बड़ी जगह ही, सार्वजनिक जगह ही, चलता चलत फिरत जगह ही, यही तो चौकी है अपना के मुड़ौसे में बस स्टैंड के चौकी है, वही के सामने इतना खून बहा लाग है, तो लागे नहीं कि अपना बच्चे सुरक्षित है कि असुरक्षित है।
ऐसे के इनके यहाँ गुंडन से खतरा नहीं है। सुनी, वह परिवार की लड़ाई है, बाप बेटा की लड़ाई है। बाप बेटा लड़ी तो हमको बोली भाई बीच में हमका ये अपना बताई, उनकर घरे के मामला है। अब चूंकि सवेरे आ जाता तो यहीं से निपटावा था, हैं?
सलगा मामला यही थे निपटा था।
अब सुबेरे 6 बजे आ जाता, शाम के 7 बजे तक रहा था तो कहाँ निपटाई?
तो यह कोर्ट है उनकर, है ना? मतलब हाथ में हथियार उठा ले जी
अब देखिए ऐसा कि उनका कोर्टों में मुकदमा चल रहा था, पुलिस में दर्ज हुई तो पुलिस कोर्ट में लाई गई, आए दिन पेशी में जात था।
जी।
हैं?
यह काहे से कौने हथियार से यह घटना का अंजाम दिया?
यह हम नहीं जानी है, हम यह नहीं पता काहे से मारे।
हाँ चलिए ये ठीक है। ये जो भीड़ है यह भीड़ों ज़्यादा हो रही है, हालांकि पुलिस अपने कार्यवाही में लगी है, पुलिस एठे जो है अपन कामों कर रही है और पूरी जांच चल रही है। हालांकि अभी यह नहीं पता है कि ये जो पीड़ित व्यक्ति है, जो लड़का है, वह कौने स्थिति में है, उसका अगले जो है हम एपिसोड में अपना का दिखाए थे। किंतु सीधी खेती आज के दिन बेहद खूनी संघर्ष के दिन कहा जा सकता है। और सबसे बड़ा सवालिया निशान यह है कि एक पुलिस चौकी के सामने इतनी बड़ी वारदात के हो, यह बात जरूर कहा थी कि कहो न कहो कुछ गड़बड़ जरूर है। हालांकि आम जन का राहत और कहा जाए सुरक्षित हवा में सांस लेके दावा वादा सरकार करती है, और यह भीड़ भाड़ इलाका में इतने बड़ी घटना के घट जाप कहो न कहो यह सवालिया निशान यह व्यवस्था पर लगाए रहा है। और व्यवस्था के साथ साथ इतनी भीड़ देखी, शायद यह भीड़ हम कहा कैमरामैन से दिखाई दें, यह भीड़ यदि उतनी जून आ जात और दोनों लपटर रहे यदि बचावे के प्रयास कर देत तो शायद वह व्यक्ति के साथ ही हमें घटना न होत। किंतु भीड़ जब तमाशा बन जाते को तब देखे ज्यादा दौड़त थी, तो वह एक दुखद पहलू है हमारे समाज के। या हमारे साथ जो है दलित आदिवासी नेता सुनील चौधरी जी है। सुनील चौधरी जी, यह बस स्टैंड है, वो बस स्टैंड पूरा यही थे अपना के पुलिस चौकी है बस स्टैंड के, वही के सामने यह पूरी वारदात भई। का कहा ये घटना के बारे में?
देखिए, बाप बेटा के रिश्ता का संसार करे वाली घटना है। एमा हम यह कहा चाहूँ कि 10 मिनट तक बातचीत चली ही, लड़ाई भई, इतनी वारदात इतना न बढ़ती आगे अगर पब्लिक रोक सकत होगा। एमा प्रशासनों की गलती है, बगल में चौकी है, पुलिस प्रोटेक्शन इनके हमेशा रात रही, लेकिन आज नहीं समझ में आई इनके पब्लिक रही बता सक रही इनके लड़ाई हो रहा, 100 नंबर डायल कर सकत रहे, लेकिन आज एक बेचारे की जान चली गई। ये मेरे बाप बेटे
नहीं तो का ये घटना की जानकारी है अपना के वो कर जान जा चुकी है, काहे कि अब
हम दुकान में रहे, हमका अभी दूध लड़का बताएंगे भैया ऐसे ऐसे बात होगी तो हम अभी आए। हम कुछ लोगों ने जाएंगे कि बाप बेटा अगल बगल दुकान लगाए रहे, आपस में बातचीत है, और चूँकि पब्लिक भीड़ लगा के देखा रही लेकिन उनका रोक नहीं सकते। हम हो सकत हो तो हम रोके कोशिश करी तो उनके, बस बहुत दुखद घटना है यह।
निश्चित तौर पर सबसे बड़ा सामाजिक सवाल है ये दौर के कि पब्लिक हादसा के बाद भीड़ बनाए चाहती, किंतु हादसा का रोके में पब्लिक कब सामने आई, कब वह सहारा बनी, वह आम जनता कहो न कहो यदि केहू के जान बचाई तो निश्चित तौर पर वह एक बेहद बड़ा काम हुई। हालांकि शायद यह इतनी बड़ी घटना ना होती यदि कोई हाथ लगा दिए होते, दोनों जने का लड़त की अलग कह दिए होते, किंतु सवाल यह है कि अब ऐठे पुलिस पहुंच चुकी है, मार्किंग हो चुकी है जहां पूरा यह घटनाक्रम भा है और यह देखी लगे ऐठे पूरा मार्किंग कई दिन गई ही, यह घटना स्थल बतावा जा लग है। अब पुलिस आगामी जो है पूरा यह मामले में तैयारी अपन कह रही है। अब सवाल बहुत सारे हैं, जवाब लेके हम प्रयास करब, किंतु अबे जो एठे अधिकारी पहुंचे हैं, अबे वरिष्ठ अधिकारी तो नहीं पहुंचे हैं, किंतु जब पहुंचे हैं उन्हों से हम सोचे थे कि पूछा जाए कि सर ये घटना के बारे में कुछ बताएंगे, क्या घटना हुआ है, किस चीज़ की मार्किंग कर रहे हैं आप लोग?
घटना ये एक्चुअली भी यहाँ पे झगड़ा हुआ था बाप बेटों का, जहाँ तक जानकारी मिली है पाई तो जहाँ तक एडमिट करने भेजा अस्पताल में, अभी ट्रीटमेंट चल रहा है जहाँ तक चल रहा है।
जी। नहीं तो क्या अभी वो जिंदा है शख्स जो?
अभी मैं अस्पताल जाके देखता हूँ, टीम रवाना हो गई अस्पताल में, टीआई साहब वहीं पे ही है।
जी जी। सर ये अस्पताल चौकी, ये बस स्टैंड की चौकी क्या खुली थी उस समय जब ये घटना हुआ है?
अब जानकारी देखना पड़ेगा, खुली तो होगी।
जी ठीक है, हमारे साथ हैं वो अपनों पचे अब लगातार जो है ये पूरी व्यवस्था का देख ही रहे हैं और कहाँ यह प्रयास करन लागे कि घटना संबंधित साक्ष्य के साथ कोनो में के खिलवाड़ न हो पावे, ओका मिटावा न जा सके, ओहू के खातिर जो है सलगा व्यवस्था कर रहे हैं।
जी।
और अब सबसे बड़ी बात कि घटना घट चुकी है, घटना का रोका नहीं गया। हालांकि कुछ दुकानदार भाई हो कहिन कि यह लगभग बहुत पुरान विवाद है, हर रोज लड़त है, किंतु ये लड़ाई के बीच में हमेशा छुट पुट लड़ाई हो रही, किंतु आज लड़ाई इतनी बढ़ गई कि बाप और बेटा के रिश्ता अब शर्मसार हो लाग। हालांकि यह पूरा मामला अब पुलिस के जांच में पहुंच चुका है, तब देखब दिलचस्प होई कि हम जांच में का तथ्य निकल के सामने आवत है। तो अपन बहुत ख्याल रखब, अपने परिवार के बहुत ख्याल रखब। धन्यवाद, प्रणाम।